हेलो फ्रेंड्स कैसे आप लोग तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ मेरे बाइक का फुल मॉडिफिकेशन रिव्यू तो आप देख सकते हैं बाइक काफी अच्छी लग रही है और मॉडिफाई करवाना हुई चाहिए हर बंदे को जिसके पास बाइक जाफ कर देकता हो आप काफी लग और अच्छा अटार्यष्ट नलग के ने सब्सक्राइब मेरे अच्छा थायोग तो रिजो मगया को कि अच्छा यह थो पर दिखने में आच्छा लगता है आ सब्सक्राइब करें न दो सब्सक्राइब नसका घ्या ने था fard करने हैं सब्सक्राइब कर लए यह काफी हद तक तक बेरे सब्सक्राइब करते हैं deserves एक दम फुली लोड़ेट सी लग रही है आप देख सकते हैं तो ऐसी कुछ मॉडिफिकेशन करने से क्या होता है बाइक आप देख सकते हैं हर कोई बंद गर देखता है बाइक को तो उसको पसंद आ जाती है कहां से करवाया देखने आते बाइक को पूचते है कि अच्छी लि भी लुक देखा देता है के कौनवाग कोंसा वहा ने स्भॉण कर das तो इसलिए मैं देखता हूँ अगर अच्छा वाला मिलेगा कोई तो इसको हम लगा लेंगे तो सीट आप देख सकते हैं फ्रेंट सीट को मैंने मूचा करवाया था और सिंगल प्लियन सीट करवाया था तो आप देख सकते हैं काफी अच्छा कि यह भी लुक दे देता है और काफी रेडियम मार चुका हूँ मैं अपने बाइक पर तो देख सकते हैं बहुत सारा रेडियम भी मारा हो चुका है मेरे बाइक पर क्रिकरिंग का काम भी बहुत खर्चे का पड़ गया मुझकूर तो वह में पाट बटाते जाता हूँ आप देख लीजिए और मैंने पिछ सब्सक्राइब को काफ सब्सक्राइब का थिंय छाल खर्शी का जो कभर रहता हुश को भी मैंने करवाया है यह आद को भी मैंने किया है तो अप संक्षापकते इस तरब का वी आप देख सकते ए पैनल को तो यह क्या होता है से कि जो आपका ब्लैक बाला फार्ट यह उनको करवाया है और बाखे को रहने दिया है तो आप देख सकते हैं जो ब्लू वाला में था तो उसको हमने रहने दिया और ब्लैक बाला को हमने करवाया तो आप देख सकते हैं यह जो कलर करवाने से बाइक को एक अच्छी लुक आती है देखते हैं सब लोग पूछते हैं और आपको भी तसली हो जाती है कि हाँ बाइक अच्छी लुक दे रही है चलाने पर भी मज़ा आता है एक अलग सी फिल रहती है तो फ्रेंट्स अभी हम आते है प्राइस पे तो अच्छी फिल दोन दों और और इंज पर करवाने पर मुझको खर्षा आया था 1300 और फ्रेंट्स मैंने आपको बता दिया के यह जो रिंग कलर है तो इसको मुझको टेरा सो रूपिया पढ़ गया था और यह जो ग्रीन वाला पर आप देख रहे है तो इसको करवाने पर मुझ लगता है और दिखने में भी अच्छा लगता है और यह जो सालेंसर गार्ड और यह जो सीट क्रोल है तो इसको इन दोनों को कलर करवाने मुझको 600 पड़ गया तो आप देख सकते इससे हिसाफ लगा लिजिए आपके सिर्फ कलर पे खर्चा कितना आता है तो उतना भी करने से एक बार लुक देख लीजिए आपके रेडियम पेपर से मारने पर लुक कैसा आता है तो रेडियम का में प्राइस बता देता हूं आपको तो फ्रेंड्स मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था कि रेडियम का पार्ट पार्ट होता है कि आप एक साथ 10-15 को ए हिसाब करके दिखा देता हूं तो यह वाला जो अभी मेरे मारा है तो यह मारने पर मुझको खर्चा आ गया 200 का तो आप देख सकते हैं साइड पैनल पर और वैजर पर तो सिर्फ सामने का स्टिकर पर हम उंको 200 का खर्चा पड़ गया और अभी आप जो यह वाला देख रहे त यह वाला मेरे वैजर पर था तो यह मैंने राजू के दुकान से करवाया था तो मुझको याद नहीं है कितना लिया था उसने 200 का ही लिया होगा और उससे भी पहले कुछ था तो बहुत सारी मोडिफिकेशन मैंने चेंज करिए अपने बाइक पर आप देख सकते कि काफी आप देख सकते कैए जो आप स्टिकरिंग वगश्र है तो इसका पढ़ता है आपको 50 रुपे और यह वाला जो आप देख सकते हैं मेरा मारा है तो इसका पढ़ता है 30 रूपया प्पल का देख सकते तो इसका भी आप 30 लगा लीजिए आप यह यूटू चूजों के देख तो इसका भी आप 30 लगा लीजिए आप more than 125 देख सकते इसका भी आप 30 लगा लीजिए आप MotoGP का लोगो देख सकते हैं तो उसको 20 पढ़ जाएगा आपको और यह वाला जो आप पार्ट देख रहे हैं तो यह आप रेडियम पेपर काट के उसको मार सकते और दुकांदार को भी बोल सकते के मार दो ऐसा कुछ तो दोनों साइट का मिला के और यह वाला जो आप देख सकते मैंने मारा है तो यह काफी मैचिंग सा लगता है और यह वाला जो पार्ट है तो इसको करने पर मुझको 100 रुपय का खर्चा पढ़ा था और यहां पर देख सकते हैं बाइकर चुछ पढ़ गया था करीबन 30 रुपया और यह बैकलाइट है को था इसका मुझको पढ़ गया है 100 रुपया या फिर देड़्स आप देख सकते इंडिगेटर को भी मैने रैपिंग किया है और अलग सा पेपर जिया है जो दिखने पर अच्छा लगता है जो किया वुलत पकड़ लीजी आप और अभी में मोतुल का डालता हूं तो अभी मेरे पास नहीं है और जानने के कैरेज पर हम गये थे तो वहां से भी नहीं मिला हमको बार्मपूर पर भी नहीं मिला था इंजिन ओडर कर देंगे और परस आएगा बोला उसने तो फिर हम परसो ले लेंगे अधिन यहां में अकजिए थे सकते हैं और यहां अपर गगंची है और 20 अच संबर राइटर को मिला है और टहुत अच के आफिस अगया झाहिए शर्फ्र छिवात का बनाना पड़ता है तो ऊनने की वह बेद में वहावचा 혼िक गज़िए तो यह लिए भी 2020 का पठादीज तो यह साइड बाला जो नौस मैंने मारा है स्टीकर तो यह भी आपको पड़ जाएगा 20 रूपे का एक सिंगल पीस तो दोनों सरब और मैंने इसको दो बार चेंज किया है और अब भी मैं इसको चेंज करूँगा कल चेंज करूँगा मैं इसको और देखेंगे कि मिल पाता है यह फिर नहीं नौस वाला यहां पर देख सकते हैं यह वाला जो पार्ट है तो इसको मैंने तीन बार चेंज किया है यह वाला जो पूरा वाइदर को कवर करता है यह वाला पार्ट पहले मैंने मारा था एक तो वह मेरा बैक लाइट पर मार जया था था मैने तो तो यह उससे थोड़ा सा अलग है इसका सेफ थोड़ा मोटा है उसका सेफ थोड़ा पतला था तो उसका भी मुझको पड़ गया था 300 रुपए उससे वाला भी मुझको पड़ गया था करीबन 200 रुपए और यह मुझको पड़ा है अभी 300 रुपए आप पकड़ लीजिए इस तो मैंने उसको भी हटा के अभी नया वाला कुछ कर जिया है तो इतनी सारी मौडिफिकेशन करवाने के बाद जो एक बाइक अच्छे लगती है आप देख सकते हैं तो काफी खर्चे आ जाता है बहुत सारी खर्ची हो गई है और मैंने दो-तिन भार इनको उठा के फिर्जर म मज़ा आता है और लोग देखते हैं इसलिए वह एक एक्साइटमेंट होती है कि पब्लिक रियक्शन कैसा होगा तो नयवाला मौडिफिकेशन पर मुझको हर वक्त पब्लिक जो रियक्शन है वह काफी अच्छा मिल चुका है काफी तक अच्छा मिला है मुझको सब लोग अच्छा लग रहा है बहुत हम भी करवाएंगा अपने बाइक पर तो मैं उनका एडिर्स भी दे देता हूं तो अगर आप करना चाहते तो फिर बहरंपुर पहुंच जाए और अगर आप हमारे एरिया से बिलॉंग करते तो मुझसे कॉंटक कीजिए मैं आपको ले जाने क खरण लोगों को तो यह वाला वीडियो थे परस ली कर सकते रहे मेरा काफी खरक्चा हो चुका है चार बार सीच कवर अपना चेंज कर चुका हूं और तीन सीट कवर मेरे नीचे है दो सीट कवर नीचे इसको मिला करें हीजढ पूंद उठा कर तीन हो गया और एक सीट कवर मैं उठा कर फेंक दिया था क्योंकि वो § ऐीजग हो चुका था तो तब मैंने सीट को सिंगल प्लेन नहीं किया था तब मेरा सीट प्लेन था और तभी मैंने दो चेंज किया था और इसको करने के बाद हम दो कर चुके है अभी तो तीन कर चुके है टोटल पांच हो गया चार बोल रहा था मैं तो इसके अंदर है एक ब्लू वाला जो के मेरा पिछले वाला मोडिफिकेशन पर आप देख सकते ह करीबन चार-पाच मेने पहले आप देख सकते हैं कि मेरा सीट कवर कैसा था और इस सीट कवर के नीचे ब्लू है और ब्लू के नीचे भी एक रेड़ वाला है तो तीन सीट कवर लगे वी है अभी तो इसलिए बाइक का जो सीट है वो बैटने पर थोड़ा सा स्पॉंज वा पर देख सकते हैं तो फिर यह वाला जो सीट कवर है तो इसको मुझको मैंना ओडर दिया था कि ऐसा वाला कुछ और ले आना तो उसने मुझको बोला था के लिया आओंगा तो फिर इसका पढ़ गया मुझको 400 और इसका मुझको पढ़ा था 50 रुपया और बाइक का फेटर I have 000 , 1000 पे अपना दिता हुए और पूरी वाईक्ज को परी सर्विसिंग कर बाता हुआ एक ड़ी महीने के बाद करवा ले था उस चेंज तो आप देख सकते हैं नंबर प्लेट को जो मैं अंदर के तरफ मोड दिया हूं तो ये भी काफी एक अच्छे सा लुक देता है सामने से निकला हुआ नहीं लगता तो आप टायर देख सकते हैं टायर भी मैंने चेंज कर दिया है मैंने 20,000 पर अपना वpload सकते हैं मोडिफाय किया था मोडिफाय क्या फ्लीन कल देख सकते हैं मेरे चैंडल पर जाए कि यहां पाई Ginsindy कहा नाम मौडवीगैशन तो सकते हैं मुझ को पढ़ गया था 220 रूपिया ऐसी कुछ मौडिफिकेशन करवाई छी implah को आपने शीक्यान नहीं से कुगने म तो उसको मैंने उठा दिया था और अभी आप देख सकते मीटर काम करने लगी है मैंने पेनियम कम से कम मेरा 16-17 बार चेंज हुआ है मीटर का पेनियम तो उसमें ज्यादा करती नबर रुपय का पेनियम आता है और 100 रुपय दे देता है हम गैरिज पर तो आप टैंक लीड दे अपने हिसाब लगा लेना कि आपको निकालने से क्या होता है कि लुक आता है और वाइक को अच्छे लग दिए चलाने पर दिक्कत तो होती है पीछे वाले बंद को आप देख नहीं सकते का कौन नहीं आ रहा तो एक्सिजेंट होने के चांसे भी हुआ आप अपने हिसाब स से लगा लेना कि आप저े निकाला है या फिर नहीं हमने तो पहले दिन ही गाड़ी को जब मैंने खरीजा था 2016 को ज़åन को तब वसी दिन मे रात को निकाल दिया था बाइक और आपको ही हम लेक लेकर आए थे तो उसी दिन मेने पैसे जोड़ते हैं फिर उसके बाद जाते हैं अपने बाइक को और और भी कर देते हैं कुछ फोड़क्ट और फिर उसके बाद करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं तो पैसे जोड़ने का जो तरीका है बो मैं आप लोगों को बता देना चाहते हो अगर आपके पॉकट या फर 500 के अंदर आपको modify कर बाने के लिए आपको मिल जाएगा महाँ पर पिगी बैंक को तोड़ के आप ले सकते हो वह प्राइस तो फ्रेंट्स मैंने modify भी आपको दिखा दिया के कैसा वाला modify किया है मैंने और camera quality आप बताना के कैसा है तो फ्रेंट्स अभी हम जाएंगे कुछ काम है salon पर जाएंगे हम फड़ा सा saving करना है हमको और वीडियो को देखते रहिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंट्स क्योंकि मुझे भी सब्सक्राइब आरकी बहुत ही ज़्यादा जरू को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो को जयाता से जाते देखने की कोशिश कीजिए क्योंकि आपका भाई monetization तक कभी नहीं पहुंचा है पहुंचा दीजिए आपके भाई या को monetization तक मैं सोच रहा था कि हौन के उपर एक नया वाला वीडियो बनाओ के हौन अब